हेलो बच्चों, आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को Class11th का मैथ का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं। दोस्तों अगर यदि आप Class11th में पढ़ते हो तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है, क्योंकि Class11th के छात्रों के लिए मैं आप लोगों को मैथ्स का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा और मोस्ट स्कोरिंग चैप्टर वाला जो है मैं आपको एक चैप्टर कराने वाला हूं जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है। देखिए अगर आप लोग बोलेंगे कि सर मैथ में थर्टी में थर्टी कैसे स्कोर करें, है ना, तो इसकी अगर बात करें जिसमें मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताया है, जिसमें करना क्या है, इसमें आप लोगों की तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। पहला चीज़ आप लोगों का कंसेप्ट अच्छा होना चाहिए, दूसरा चीज़ इसमें क्या होता है, दूसरा चीज़ मांगता है कि फार्मूला अच्छा होना चाहिए, और तीसरा चीज़ जो आप लोगों का मैथ जो है चाहता है वो रिवीजन है, ठीक है। ये इतना चीज़ अगर आप लोगों का क्लियर है तो मैथ में आप थर्टी थर्टी में थर्टी लेने के लिए आप स्कोर एलिजिबल है, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं, है ना जी। तो देखिए आप लोग यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है आज हमारा ट्रिगोनोमेट्री है, ठीक है। ट्रिगोनोमेट्री बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग वाला चैप्टर है, इसका मैं बहुत सारा ट्रिक भी बताऊंगा, ऐसा भी चीज़ें आएंगी इस चैप्टर में जो कि आपको ट्रिक से बनाना है, ठीक है। क्योंकि समय को भी बचाना है, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। तो टाइम मैनेजमेंट आपको करनी है तो किस प्रकार से करोगे ये भी मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बने रहिए। और आपको ये स-, जो पीडीएफ दिख रहा है क्वेश्चंस का, तो ये पीडीएफ भी कहाँ पर मिल जाएगा ये भी हम आपको अंत में बताएंगे, ठीक है। तो हमारा चैप्टर है त्रिकोणमिति का परिचय, ठीक है, ट्रिगोनोमेट्री जिसे बोलते हैं, ठीक है। चलिए हम इसको डिटेल में समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ फॉर्मूलाज लिखे हुए हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर कोई हमारे पास समकोण त्रिभुज है जिसमें आप लोग का ये आपका क्या है, ये P है, ये आप लोग का H है मतलब कर्ण है, और ये आपका बेस यानी का आधार है, ये लंब है, ये आधार है और ये कर्ण है, ठीक है। तो इसमें से मान लो ये चीज़ और मान लो कि ये वाला में कुछ दिया हुआ है, इसमें भी कुछ दिया हुआ है, लेकिन h आपको निकालना है, तो उस कंडीशन में h का जो फॉर्मूला होगा ये यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मान लो ये वाला चीज़ दिया हुआ है और ये वाला चीज़ दिया हुआ है, ये वाला निकालना है तो आपको रूट में इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर वो भी जोड़ना है, ठीक है, जोड़ करके कर देनी है। मान लो हो सके कि आप लोगों को यहाँ पर हो सके कि ये हो कि आपको h दिया रहे और आपका b दिया रहे, p निकालना हो तो इसमें हम इस सूत्र का यूज़ करेंगे, ऐसा आएंगे, ऐसे भी प्रश्न आएगा, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है आपका कि आपका, अ, यहाँ पर p दिया हो और h दिया हो, b निकालना हो तो इसके लिए इस फार्मूला का यूज़ करेंगे। तो ये चीज़ें समझनी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी विद्यार्थी को ये चीज़ें फार्मूला जो लिखे हुए हैं ये आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद साइन के लिए होता है पी बटे एच, ठीक, ये चीज़। उसके बाद देखिए आप अगर साइन का ज्ञात मतलब याद कर लिए तो वो भी आप कोसेक का याद रख सकते हैं। ये हो जाएगा एच अपॉन पी, ये देखिए पी बटा एच है ना, तो ये एच ऊपर चला जाएगा, पी नीचे आ जाएगा, समझ में आ गया। तो ये ऐसे कंडीशन में ये दोनों याद कर सकते हो। तो उसके बाद कॉस का याद कर लिया तो आप सेक का याद कर सकते हो, टेन का याद कर लिया तो कॉट का याद कर सकते हो, ठीक है, या आप इजीली कर सकते हो। देखो इसको मैं आपको बता देता हूँ, देखिए यहाँ पर जैसे साइन, अगर साइन थीटा निकालना है तो साइन थीटा के लिए फॉर्मूला होता है पी बटे में एच, ठीक है। इसे आप पंडित बर्दी प्रसाद हरि हरि बोल से भी याद रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये अगर याद रह गया, इससे संबंधित और एक टर्म है जो कि कोसेक है, है ना, क्या है कोसेक, इसे भी आप याद रख सकते हो। ये सिंपल क्या हो जाएगा, एच ऊपर चला जाएगा, यानी कि एच पहले आ जाएगा, उसके बाद पी नीचे आ जाएगा, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से ये कुछ फॉर्मूले हैं, आप लोग याद कर लेंगे। ये कुछ स्मरणीय तथ्य था, इंपॉर्टेंट चीज़ था जो कि मैंने बता दिया, ठीक है। अब आते हैं ट्रिगोनोमेट्री टेबल, जो कि सर बहुत सारे विद्यार्थी याद नहीं होते हैं, है ना, तो इसको मैं याद करना सिखाऊंगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं ऐसे रटा दूंगा, रट्टा मार दूंगा, ऐसा नहीं है। इसको मैं याद करवाऊंगा आपको, अभी याद कराऊंगा, ठीक है। अभी देखते हैं, एक पेज ले लेते हैं, उसके बाद हम इसको याद करवा देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं तो इसको मैं ट्रिक्स याद करा देता हूँ, ठीक है। सिर्फ आपको साइन का याद रखना है, बाद में आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। क्या इसमें ही बता दें, चलिए इसमें भी बताने की कोशिश करते हैं, या फिर हम वहाँ पर ही बताते हैं, ठीक है, अच्छा रहेगा, ठीक है ना। जय हिंद प्यारे विद्यार्थी, आप देखिए इधर आप लोग समझिए, ठीक है, एक एक चीज क्लियर हो जाएगा। सिर्फ साइन का याद रखना है, किसका याद रखना है, साइन का याद रखना है। तो साइन जीरो डिग्री जीरो होता है, थर्टी डिग्री हाफ होता है, पैंतालीस डिग्री यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री वन बटे रूट टू होता है, नहीं, और sixty degree root three by two होता है, और नाइन्टी डिग्री एक होता है। अब कॉस का याद कैसे करें सर, जिंदगी तो हम इसी में गुजार दिए, टेंथ का हमने कुछ पढ़ा ही नहीं सर, याद अच्छे तरीके से करवा दो, जिंदगी में नहीं भूलना चाहते और, ठीक है। तो देखो किसी भी हाल में इसको याद रख लोगे, बताओ मुझसे वादा करो कि इसे आप याद रख लोगे, तो बहुत सारे विद्यार्थी बोलेंगे हाँ सर इससे तो याद कर रख लेंगे। चलिए आप देखिए ये जो एक है ना, एक को आप पहले लिख दीजिए, बस एक लिख दिया, फिर लिखो इसको इधर में लिखो तो इधर मैंने लिख दिया सर। उसके बाद कौन आता है, ये वाला टर्म आता है तो ये एज it is हमने रख दिया है ना। तो उसके बाद ये वाला टर्म आता है तो ये वाला हम यहाँ पर रख देते हैं, फिर ये वाला तो हमने ये वाला रख दी। क्या सर हो गया हमारा? जी हाँ हो गया। एक बार देखो तो सही है ना, देखो ध्यान से सुनना, ठीक है ना, देखो आप ध्यान से सुनना दोस्तों, ये आपका याद रख लोगे कि साइन जीरो डिग्री जीरो होता है, sine zero degree zero, sorry sine zero degree क्या होता है, जीरो होता है। उसके बाद thirty degree half, sixty degree one, sorry sorry माफ कीजिए, माफ कीजिए बाबू, कि sine zero degree zero, thirty degree one बटे वन बाई टू, ठीक है, उसके बाद 45 डिग्री वन अपॉन रूट टू, ठीक है, उसके बाद 60 डिग्री में आएगा रूट थ्री बाई टू, उसके बाद 90 डिग्री में वन। जस्ट आपको उल्टा से लिख देनी है तो आप लोगों का यहाँ से कॉस निकल जाएगा, ठीक है, जैसे मैंने उल्टा धार से लिख दिया, ठीक है ना। ये पहले लिखो, उसके बाद ये लिखो, उसके बाद ये है, उसके बाद ये लिखो, उसके बाद ये लिखो, बस हो गया, है ना। अब टेन का कैसे निकाले सर, ये तो हमने समझ ली, ये ट्रिक तो हमारा काम कर गया। अब टेन का निकालना है तो ये ये भाग दे दो, तो जीरो बटे में वन भाग देंगे तो आपके पास जीरो आएगा, तो tan zero degree zero, thirty degree यहाँ पर है वन बाई टू और भाग देंगे क्या रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर टू से two cancel, one upon root two आ जाएगा, रूट थ्री आ जाएगा, है ना, वन अपॉन रूट थ्री हो गया। यहाँ से ये वाला चीज़ कैंसिल हो गए, आपके पास वन अपॉन रूट टी और यहाँ पर वन अपॉन रूट टू है ना, तो ये आप लोग का गुना में क्या हो जाएगा रूट टू अपॉन में याद वन, है ना, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा तो आपके पास वन बचेगा, इधर भी टू टू कट जाएगा तो आपके पास रूट थ्री बच जाएगा और इधर आप लोग का इन्फिनिटी हो जाएगा। जब आपका नीचे कोई भी ऊपर में अंश में कोई भी संख्या रहे और हर में आप लोग का जीरो हो जाए तो ये इन्फिनिटी हो जाता है, ठीक है। तो ये इन्फिनिटी होगी, इस प्रकार से याद रख लोगे। और यहाँ से कॉसेक का याद रख सकते हो, जस्ट आपको क्या करना है, ये जैसे मान लो कि कॉस्ट कॉसेक थर्टी डिग्री का याद करना है, तो ये आप लोग इधर देखिए, अगर कॉसेक देखिए sine thirty degree one upon two होता है, अगर कॉसेक याद करना है ना तो दो ऊपर में लिखो, एक नीचे लिखो, यानी कि दो हो जाएगा। अगर पैंतालीस डिग्री का लिखना है तो किस प्रकार से लिखोगे, तो वन अपॉन रूट, एक मिनट हम ये मत समझना कि हम कॉस का बता रहे हैं, ठीक है, हम साइन का बता रहे हैं, अभी इसका बता रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर आप लोग इसका लिखना चाहें तो ये आपके पास रूट टू ऊपर में आएगा, नीचे का यानी कि रूट टू हो जाएगा कोसेक थर्टी डिग्री का, माने इस प्रकार से याद रख लेना, ठीक है। तो चलिए आप क्वेश्चंस पर आइए, आते हैं दोबारा से और एक एक करके क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, बहुत सारा प्रश्न है। तो ये टेबल आपने क्या कर लिया, याद कर लिया, I hope, ठीक है, ये चीज़ें याद हो गया होगा, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, इसे भी आप याद रख लीजिए, अच्छा होगा आप लोग के लिए, ठीक है। ये चीज़ें अगर आप याद रख, मैं थोड़ा सा कलर को चेंज कर लूँगा यहाँ से, ठीक है। चलिए यहाँ पर एक sine ninety minus theta cos A, मतलब यहाँ पर ए दिया गया, आप थीटा ले सकते हो, ए ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। ये कुछ फॉर्मूलाज हैं, आप लोग याद कर लेना है, ठीक है। ये चीज़ें हम अभी अब नहीं बता रहे हैं, ठीक है, याद कर लेंगे आप। चलिए क्वेश्चन पाइए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक यानी कि प्रश्न नंबर वन नंबर में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन देखिए, समझिए, उसके बाद आंसर कीजिएगा, ठीक है। किसी समकोण त्रिभुज में, किसी समकोण त्रिभुज में कोण का मान थीटा हो तो साइन थीटा का मान क्या होगा। तो देखिए ये सब चीज़ें मैंने पहले ही याद करने के लिए मैंने बोला कि ये जो चीज़ें दिख रहा है आप लोगों को कि साइन ए बराबर पी अपॉन एच, पी मतलब क्या, पी मतलब होता है परपेंडिकुलर जिसे हम लंब बोलते हैं, हाइपोटेनियस मतलब एच यानी कि कर्ण, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने याद करने के लिए बोला था, है ना। तो साइन थीटा के लिए पूछ रहा है, तो साइन थीटा होता है क्या है, पी अपॉन में एच, पी मतलब परपेंडिकुलर जिसे हम लंब बोलते हैं, तो ऊपर में आया लंब, देखिए किसमें किसमें है, ध्यान से सुनिएगा। और नीचे क्या है, नीचे है आपका एच यानी कि हाइपोटेनियस जिसे हम कर्ण बोलते हैं।
तो देखिए लंब बटे कर्ण ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना, तो इसे आप टिक कर दीजिए। अगला सवाल पाइए, आप कॉस का पूछा है, देखिए कॉस का मैंने बताया था क्या होता है, बी अपॉन एच होता है, नहीं तो बी के लिए बी मतलब क्या, बी मतलब बेस जिसे हम आधार बोलते हैं, ठीक है ना, और एच मतलब कर्ण है ना, हाइपोटेनियस, ठीक है, तो आधार बटे कर्ण option number D right answer हो गया। अगला सवाल है कि यहाँ पर टेन थीटा के लिए पी अपॉन बी होता है, पी मतलब क्या, पी अपॉन मतलब पी मतलब लंब और बी मतलब आधार, तो लंब बटे आधार ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अब यहाँ से सवाल की शुरुआत होती है, अब इसे कैलकुलेशन करना पड़ेगा जी, ठीक है ना। तो देखिए क्या बोल रहा है कि यदि टेन ए बराबर चार अपॉन तीन है तो कॉस ए का मान, इसे आप लोग इतना सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, ट्रिक पाइए, ट्रिक यानी कि कंसेप्ट पाइए। क्या बोला है यहाँ पर, टेन ए, ठीक है, ये बराबर कितना है, चार अपॉन में तीन है, तो और ये किसके बराबर होता है, तो ये अपॉन होता है पी बटे में बी के। तो क्या रिक्वायरमेंट है किसकी, तो कॉस ए, यहाँ पर कॉस ए की रिक्वायरमेंट, एक मिनट, यहाँ पर किसकी रिक्वायरमेंट है, तो कॉस ए की, और ये किसके बराबर होता है, ये बी अपॉन एच के बराबर होता है। तो यहाँ पर बी है, यहाँ पर भी बी है, किसका रिक्वायरमेंट हो रहा है यहाँ पर भी, यहाँ पर एच का, मतलब एच चाहिए नहीं, तो एच हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो जब मैंने बताया था कि पी दिया रहे बी दिया रहे, जब एच ज्ञात करना हो तो दोनों का रूट लेकर के स्क्वायर करके और जोड़ देना है, आंसर आ जाएगा, है ना। तीन जो यहाँ पर सॉरी चार का स्क्वायर होगा तो सोलह हो जाएगा और ये नौ हो जाएगा, सोलह प्लस में नौ, ठीक है, यहाँ पर सोलह प्लस में नौ जब जोड़िएगा तो आपके पास पच्चीस आएगा, इसका रूट लीजिएगा तो पाँच आ जाएगा, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पर बी आपके पास कितना है, तो तीन है, तो तीन लिखा ऊपर में, एच आपका अभी अभी आया पाँच, तो तीन बटे में पाँच, देख लीजिए कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए पे, तो ये राइट आंसर हो गया, है ना। बात समझ में आ रहा है क्या? मैं जो मैथ आपको पढ़ा रहा हूँ, देखिए मैथ मुझे बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट लगता है एक, ठीक है, कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट है, ठीक है। तो इसमें क्या मैं जो बता रहा हूँ समझ में आ रहा है, फिर दोबारा बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना, क्योंकि ऐसे भी विद्यार्थी बैठे हुए हैं जो कि समझने वाला विद्यार्थी है नहीं, मुझे जहाँ तक लग रहा है, ध्यान से सुनो। यहाँ पर क्या बोला है, पहले सूत्र सब याद करो सर, है ना, पहले सब सूत्र याद कर लो, है ना। मुझे जहाँ तक लग रहा है ऐसा विद्यार्थी होगा जिसको ये सब चीज़ें याद नहीं है, तो उसका रिक्वायरमेंट है किस पर, तो सूत्र याद करो सर, है ना, बार बार मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर टेन ए बराबर कितना था, चार अपॉन तीन था, ये किसके बराबर है, पी अपॉन बी के। अगर हिंदी से है तो पी मतलब होता है क्या, लंब, और लंब बटे में क्या, बेस मतलब आधार, लंब बटे में आधार। तो यहाँ पर चाहिए क्या, कर्ण चाहिए, क्यों चाहिए कर्ण, तो कॉस ए बराबर हम जानते हैं ये होता है बी अपॉन में एच, बी मतलब क्या, लंब, और आधार सॉरी एच मतलब क्या, कर्ण, नहीं तो ये मतलब कर्ण, तो कर्ण की रिक्वायरमेंट है। तो कर्ण जब निकालते हैं, एच जब निकालते हैं, तो हम इसका स्क्वायर रूट में और इसका स्क्वायर जोड़, मतलब दोनों के स्क्वायर करके जोड़ देते हैं, तो चार चौके सोलह प्लस में कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, ठीक है। तो इसको जोड़ करके जब वर्गमूल निकालिएगा तो पाँच आ जाएगा वर्गमूल, ठीक है।
तो ये बराबर बी आपके पास एज it is है तीन, तो मैंने तीन लिखा ऊपर में, और एच आपके पास नीचे आया पाँच, तो तीन अपॉन पाँच हो गया। मैंने दोबारा भी कंसेप्चुअल माध्यम से समझाया, ठीक है। अगला सवाल देखो थोड़ा सा, अगला सवाल में क्या दिया हुआ है आप लोगों को, यहाँ पर दिया हुआ है क्या कि यदि टेन ए बराबर चार अपॉन तीन, यहाँ पर वही चीज़ देखो, आपका रिक्वायरमेंट थोड़ा सा समझो, एक बार निकाल करके हर एक चीज़ बनाया जा सकता है, ठीक है। चार अपॉन तीन है, यहाँ पर आपको किसका रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पर रिक्वायरमेंट है साइन ए की, है ना। तो साइन ए बराबर पी अपॉन में एच होता है, तो एच हमने निकाल लिया था, पहले में पाँच निकाला था ना, वही चीज़ यहाँ पर है, ये चीज़ एज it is same है। तो एच हमने निकाल लिया था, तो एच हमारा कितना निकाला था, तो हमने निकाला था पाँच, नहीं हाँ ना पाँच ही निकाला था। तो देखिए पी हमारे पास क्या है, पी हमारे पास चार है, तो चार लिखा ऊपर में, एच आपके पास कितना है अभी अभी आप निकाले थे, तो चार अपॉन पाँच है ना। अब बहुत सारे विद्यार्थी को अभी भी समझ में नहीं आया, फिर से एक बार समझा देता हूँ, दो बार बता रहा हूँ, ठीक है, और ज़्यादा हम इससे ज़्यादा नहीं बता पाएंगे, ठीक है। तो देखो टेन ए इक्वल आपके पास कितना है चार अपॉन तीन, यानी कि यहाँ पर पी अपॉन बी है, पी मतलब लंब और बटे में आधार दिया हुआ है, ठीक है, लंब लंब यहाँ पर है, एक मिनट, लंब बटे में आधार, ठीक है, ये किसके होता है, ये आप लोग का टेन का होता है, ठीक है। यहाँ पर कर्ण का रिक्वायरमेंट था, कर्ण आपके पास पाँच आ गया था, नहीं तो ये आपके पास कितना था चार अपॉन तीन था, तो चार एज it is लंब में आ गया, नहीं तो चार अपॉन में पाँच हो जाएगा। समझ में आ गया, इस प्रकार से करना है, ठीक। चलिए अगला सवाल देखिए क्या है कि कॉट ए बराबर इतना तो साइन ए का मान, इस प्रकार का सवाल रहेगा जी, है ना। इसे मैं बहुत ही शॉर्टकट तरीके से बता रहा हूँ, इतना अच्छे तरीके से कोई भी नहीं बताने वाला है, ठीक है। थोड़ा सा मैं देखिए इसको थोड़ा सा जगह के लिए इसको मिटा देता हूँ, ठीक है ना, इसको थोड़ा सा मिटा देता हूँ, एक मिनट भाई मिट भी नहीं रहा है, ठीक है, चलिए अब मिट जाएगा सर, ठीक है। चलिए थोड़ा सा जगह के लिए मैंने इसको मिटा दिया, ठीक है ना। तो देखिए अब शायद दिख रहा है आप लोगों को, देखिए इधर मैं सवाल को बनाऊंगा, एक एक सवाल को, ठीक है, लाल ही सही है, ठीक है, लाल सही है, ठीक है। तो हम छः नंबर प्रश्न को बना रहे हैं, तो छः नंबर में क्या बोल रहा है, यहाँ पर आप लोग का दिया हुआ है क्या, कॉट ए, ठीक है, कॉट ए कितना दिया हुआ है, तो आठ बटे में पंद्रह दिया हुआ है, और आपका रिक्वायरमेंट है, आपको ज्ञात करना है, किस चीज़ की ज्ञात करना है, तो साइन ए आपका क्या होगा, ये चीज़ ज्ञात करना है, ठीक है, ये चीज़ ज्ञात करना है, ठीक है। तो साइन ए मतलब साइन थीटा बराबर क्या होता है, पी अपॉन में एच, मतलब लंब बटे में सॉरी लंब बटे में कर्ण, ठीक है, मैं हिंदी से भी लिख देता हूँ, लंब अपॉन में कर्ण होता है, ठीक है, ये चीज़ होता है, ठीक है। ये किसके लिए होता है, तो साइन थीटा के लिए, इसके लिए नहीं। तो अब कॉट के लिए क्या होगा, तो ये होता है बी बटे में पी, मतलब आ, पहले होगा आधार बटे में लंब, ठीक है। तो यहाँ आपका कॉट में क्या है, आधार दिया हुआ है और लंब दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, मैं आपको इसे भी हिंदी से लिख दूँ, तो यहाँ पर आधार दिया हुआ है और बटे में लंब दिया हुआ है, ठीक है। तो रिक्वायरमेंट किसकी लग रही है, तो कर्ण के लिए रिक्वायरमेंट है, ठीक है, यानी कि एच, ठीक है। तो एच का रिक्वायरमेंट है, इसको हम पूरा कैसे करेंगे, इसको पूरा करने के लिए हम इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं, ठीक है, ताकि एक मिनट भाई सब कुछ मिट गया, ओ my God.
क्या ही बताऊं। चलिए जी फिर से बनाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमारे साथ ऐसे ही प्रॉब्लम होते रहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास कितना आ गया था, तो देखो कॉट, यहाँ पर कॉट ए बराबर हम इसे बहुत ही शॉर्टकट तरीके से बना लेते हैं, निपटा लेते हैं, ठीक है। इतना दिया हुआ था, तो यहाँ से एच निकालने वाले थे, एच आपके पास क्या हो जाएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, प्लस में आठ, ठीक है। तो यहाँ पर दो दो, यहाँ पर पाँच आ जाएगा, फिर आठ जोड़ देंगे तो आठ और दो दस, दस दस और तीन, ठीक है, दो सौ तीन तेरह का तीन, हाथ में रहा एक, ठीक है, तो दो को तीन और ये आपके पास दो आ जाएगा। नहीं एक मिनट की गलती तो मैंने नहीं किया, सॉरी प्यारे बच्चों, मैंने आठ ही जोड़ दिया था, उसका स्क्रो इसको सॉरी स्क्वायर करना ही भूल गया था, ठीक है। चलिए उसका स्क्वायर कर देते हैं सबसे पहले, तो उसके बाद मान को ज्ञात करते हैं ताकि एक एक चीज़ क्लियर हो जाए, ठीक है ना। तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले एच जब मैंने ज्ञात किया, एक मिनट में ये भूल गया था, ठीक है। तो पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस हो जाता है और ये आठ नहीं, आठ का स्क्वायर होगा चौंसठ, ठीक है। तो आपके पास वर्गमूल करिएगा तो आपके पास सत्रह आ जाएगा वर्गमूल। तो यहाँ पर ज्ञात क्या करना था, तो साइन ए ज्ञात करना था, तो ये होता है पी अपॉन में एच, ठीक है। तो ये आपके पास पी आपके पास था एज it is, ये वाला पी था तो आठ ऊपर में आ गया, सॉरी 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 माफ़ कीजिए, फिर से गलती हुआ, ठीक है, गलती होना नहीं चाहिए। मतलब ये होता है आपके पास क्या होता है, कॉट बी बटे में पी होता है, ठीक है ना, बी बटे में पी होता है, तो पी आपके पास पंद्रह है, नहीं तो पंद्रह बटे में सत्रह, ठीक है, पंद्रह बटे में सत्रह राइट आंसर हो गया, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल इंपॉर्टेंट है, आप लोग देखिए कि करके मैं सॉल्व करूंगा इधर, है ना। एक मिनट सवाल को भी ले लेता हूँ। चलिए सात से यहाँ पर मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है। जितना भी यहाँ पर प्रश्न होगा एक एक करके हम लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए इधर इसको हटा देते हैं, चलिए इसको भी थोड़ा सा मिटा देते हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर प्रश्न सॉल्व हम लोग डिटेल, एकदम पूरा डिटेल्ड तरीके से समझेंगे कि किस प्रकार से क्या करना है, किस प्रकार से क्या नहीं करना है। लाल ही सही है, जो लाल ज़्यादा दिखता है सभी को, ठीक है। तो हमारा आठ नंबर पे आइए, ठीक है। आठ नंबर प्रश्न में क्या बोल रहा है हमें, आठ नंबर प्रश्न को सबसे पहले आप लोग देखिए कि आठ नंबर प्रश्न में आखिर रिक्वायरमेंट किस चीज़ की है, नहीं तो यहाँ पर आप लोगों का सिंपली क्या दिया हुआ है, यहाँ पर सिंपली अगर देखोगे तो साइन ए इक्वल टू आपके पास कितना दिया हुआ है, तो साइन ए बराबर आपके पास यहाँ पर तीन बटे में पाँच दिया हुआ है, ठीक है। और आपको यहाँ ये होता है क्या, पी बटे में एच होता है, नहीं पी बटे में एच होता है। तो यहाँ पर आपको कॉस ए ज्ञात करना है, ठीक है, कॉस ए ज्ञात करना है, बस समझ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं ना है। तो ये चीज़ें आपको क्या करना होगा, ज्ञात करना होगा। तो ये ज्ञात करने के लिए आपके पास जो कॉस ए होता है, नहीं ये जो कॉस ए होता है ये क्या होता है, बी बटे में एच होता है, नहीं बी बटे एच होता है कि नहीं। तो यहाँ पर बी की रिक्वायरमेंट है तो बी ज्ञात कर लेंगे, तो बी ज्ञात कर लेना है। उसके बाद जो भी आएगा आप इजीली पुट करके आंसर निकाल लोगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल पाइए, चलिए इसका बताना।
यही राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल कि यदि साइन ए बराबर इतना तो टेन ए का वैल्यू क्या होगा? तो देखो इसको भी मैं बना देता हूँ, इसको बना दिया या फिर इसको बना दिया, सेम है ना। इसका भी सबसे पहले निकाल लेना, उसके बाद आ जाएगा, ये भी सेम ही है। नौ नंबर भी बना लो आप लोग खुद से, है ना। उसके बाद और भी सवाल बनाने हैं, ठीक है। उसके बाद साइन ए, यहाँ पर इस सवाल को मैं बना देता हूँ, ठीक है। इस सवाल को मैं यहाँ से बना देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, इस यहाँ पर मैं इस जगह पर बना देता हूँ, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि साइन ए, यहाँ पर रिक्वायरमेंट को देखना है बाबू, साइन ए बराबर कितना दिया हुआ है, तो तीन बटे में चार, ठीक है, तीन बटे में चार दिया हुआ है, ठीक है। आ, और ये देखिए, ये साइन ये जो है ना, ये किसके बराबर होता है, तो ये पी अपॉन एच के बराबर होता है, ठीक है। और यहाँ से आपको क्या ज्ञात करना है, तो टेन ए ज्ञात करना है, ये होता है पी अपॉन बी के, है ना। तो ज्ञात क्या करना होगा, यहाँ से बी ज्ञात करना होगा, नहीं क्यों ज्ञात करना होगा, देखिए पी से आप, पी तो हमको मिल जा रहा है तीन, पी आपके पास तो तीन मिल जा रहा है, लेकिन बी नहीं मिल रहा है, तो बी ज्ञात करना होगा। तो बी ज्ञात करने का मैंने एकदम शॉर्टकट जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला मैंने लिखा दिया था इधर, आपको दिखा भी देते हैं एक बार, है। देखो एच का स्क्वायर और पी का स्क्वायर घटा देना है, बी निकल जाएगा, है ना। कहाँ सवाल गया, सवाल ठो, हाँ दस नंबर में नहीं। तो यहाँ से जब बी निकालोगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा, माइनस नौ जब करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, सोलह से नौ आ जाएगा, नहीं तो आपके पास मान लो दस है, दस में नौ गया तो कितना रहा एक, और छः में एक जोड़ दो कितना आ जाएगा, रूट अंडर में सात आ जाएगा, है ना। तो बी आ गया, तो टेन ए इक्वल टू होता है पी अपॉन बी के, तो पी तो आपका एज it is था तीन और रूट अंडर में सेवन आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अगला सवाल देखिए, आप मान के लिए पूछा है, sine sixty degree root three by two होता है, ठीक है, साइन थर्टी डिग्री हाफ होता है, याद रखना, पैंतालीस डिग्री साइन पैंतालीस degree root one upon root two होता है, ठीक है। कॉस सिक्सटी डिग्री जस्ट उल्टा दो, मैंने बताया था ना प्रोसेस, रिवर्स इस प्रकार से कर दो, कैसे करोगे याद नहीं आ रहा सर, वो टेबल कितना याद करें, तो ध्यान से देखो आप लोगों को एक एक चीज़ क्लियर होगा। जो साइन आपका थर्टी है वहाँ, सॉरी साइन सिक्सटी है ना, साइन सिक्सटी डिग्री का कॉस थर्टी होता है, ठीक है, इसी प्रकार से याद रख लेना। इधर सिक्सटी का थर्टी होगा, one upon root two cos ये हो जाएगा, बस tan thirty one upon root three हो जाएगा। टेन थर्टी का निकाल भी सकते हो आप इजीली। ये क्या होता है बताओ, पहले बताओ आपका कॉस सॉरी साइन थर्टी का क्या होता है, तो sine thirty one upon root two और बटे में कॉस थर्टी कितना होता है, तो ये होता है रूट थ्री अपॉन में टू। इसको जब सॉल्व करोगे तो वन अपॉन टू गुना में रूट थ्री ऊपर में जाएगा, नीचे टू आएगा। एक मिनट एक मिनट गलती हो गया लगता है, सॉरी दो ऊपर जाएगा ना, दो ऊपर जाएगा कि नहीं, तो दो अपन रूट थ्री आ जाएगा, दो से दो cancel, one upon root three, ठीक है, इस प्रकार से निकाल लेना है ना। ये सब चीज़ें मान से पूछा है तो आप इसे याद कर लें, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से किसका मान सबसे अधिक है, तो किसका मान सबसे अधिक होगा ये चीज़ पूछा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या करें, मान निकाल लेते हैं। साइन पैंतालीस डिग्री का वैल्यू होता है वन अपॉन रूट टू, ठीक है। कॉस नाइन्टी डिग्री का वैल्यू क्या होता है, ठीक है, साइन थर्टी डिग्री का होता है, ये जो जो याद है उससे कम से कम लिखो ना, है ना। उसके बाद पैंतालीस डिग्री का ये एक था और ये चीज़ ये कॉस नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो देखिए साइन जीरो डिग्री जीरो था, थर्टी डिग्री नाइन्टी डिग्री पर क्या था, एक था, है ना। अब ये एज it is जा रहा है तो ये इधर जा रहा है, मतलब जीरो हो जाएगा इसका वैल्यू, नहीं जीरो ही तो होगा, चलिए जीरो हो गया। तो देखिए जब इसको भाग दोगे तो जीरो पॉइंट कुछ एज it is आएगा, मतलब एक से छोटा आएगा, इसका भी एक से छोटा होगा और ये तो जीरो एक से छोटा ही है, तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। बहुत ही आसान है, आप लोग थोड़ा सा देखना ट्राई करके, कोई दिक्कत हुआ तो हमें ही है ना ऑलरेडी। उसके बाद 21 नंबर सवाल में देखिए क्या बोल रहा है, हम ट्रिगोनोमेट्री को एकदम आसान भाषा में बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। शायद क्वेश्चंस मैं अच्छे तरीके से एक बार कर लूँ। चलिए सवाल में पूछा है कि यदि टेन थीटा बराबर एक तो थीटा का मान क्या होगा, ठीक है। यदि थीटा मतलब टेन थीटा का मान एक तो थीटा इक्वल टू आपके पास क्या हो जाएगा, मतलब साइन कितना डिग्री का वैल्यू एक होता है, तो पैंतालीस डिग्री, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, यदि साइन थीटा बराबर वन ओवर रूट टू तो थीटा कितना होगा, थर्टी डिग्री। इस प्रकार का सवाल इजीली आप बना सकते हो। चलिए आइए अगला सवाल के ऊपर। तो अगला सवाल है कि टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री, तो टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री का वैल्यू क्या होता है, इसको मैं निकालना सिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आप साइन का क्या होता है, रूट थ्री अपन टू होता है और ये इसका होता है वन अपन टू, ये कैंसिल हो जाएगा तो रूट थ्री, तो ये रूट थ्री का पहला चीज़ क्या हो गया इसका आपका टेन स्क्वायर, मैं तेईस का बना रहा हूँ, तेईस का सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तेईस का हम सॉल्व कर रहे हैं इधर, ठीक है, इधर जगह इधर मैंने सोचा सॉल्व कर दूँ, ठीक है। तो टेन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री यानी कि रूट थ्री का स्क्वायर, ठीक है ना, बात समझ में आ गया। फिर प्लस में ten one upon root two का स्क्वायर, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो आपके पास तीन आ जाएगा, क्योंकि रूट के भीतर में जब कोई भी संख्या दो बार गुना रहता है तो एक बाहर निकल जाता है, यानी कि दो हो जाता है, ठीक है ना। इस प्रकार से दो हो गया, इसका हो जाएगा वन अपॉन टू हो जाएगा। इसका क्या करोगे, एलसीएम ले लोगे, दो ले लिया एक, तो दो एकम दो, तीन दूनी छः, और इधर एक, तो सात अपॉन टू, ठीक है, सात बाई दो, ठीक है, ये वाला करेक्ट आंसर, ठीक है। चौबीस नंबर बहुत ही आसान है, इसे आप लोग कमेंट करके बताओगे, है ना। उसके बाद चलिए इधर मैंने फॉर्मूला आपको पढ़ाया था, याद करो, ये सब फॉर्मूला मैंने बताया था कि tan ninety degree minus theta क्या होता है, कॉट थीटा होता है। Sec ninety degree minus theta cosec theta होता है, कॉट नाइन्टी डिग्री माइनस थीटा ये टेन थीटा होता है, ठीक है। सब एज it is याद रखो, ठीक है।
चलिए आप यहाँ से देखिए सवाल की शुरुआत होता है, चलिए इसे देखते हैं। यहाँ पर two tan square thirty degree, तो टू गुना में टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। तो बताओ कि यहाँ पर टेन थर्टी डिग्री का मान क्या होता है, बताओ। आप मान रखो या फिर यहाँ पर आप चेंजेस करके लिख लेना, ये आप लोग आराम से बना सकते हो। ये वाला सवाल तो आपके एन सी ई आर टी का सवाल है, है ना। ये सब चीज़ें जो आप लोग का देख रहे हैं ये आपका एन सी ई आर टी का सवाल है, आप इजीली बना लोगे, है ना। ये इम्पोर्टेंट, आप इजीली, बहुत ही इजी है, ठीक है, इजीली आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें तो है नहीं। इसमें मुझे जहाँ तक लग रहा है बहुत ही आसान है, मान नहीं रखना, आप इजीली कर लोगे। अभी मान तो आपको बाद में मिलेगा, ठीक है। क्या कर लोगे बताओ, क्या बना लोगे या फिर नहीं बना पाओगे? ये बात समझ में आया ना किस प्रकार से क्या करना है, मान रखो, ठीक है। एक मिनट, मैंने ये अगर गलत कह दिया तो माफ़ कीजिएगा, ठीक है। जितना आ रहा है, ठीक है, जो भी चीज़ें आएंगी इसमें देखना है ये कि, इसका मान कितना आ रहा है, इसमें देखना है इसका मान कितना आ रहा है, इसमें देखना है इसमें कितना आ रहा है, इसमें देखना है इसमें कितना हो रहा है, और जो आपने ये ज्ञात किया ये कितना आ रहा है, जिसमें आप लोगों का देखिएगा सेटिस्फाई होगा उसमें आप देख लेना आंसर आ जाएगा। इसको देखोगे तो ये तो आसान है, वन माइनस टेन इसका हो जाएगा वन ही होगा, मतलब वन प्लस वन ही होगा, ये आपका जीरो हो जाएगा, ये आपके पास टू हो जाएगा, ये आपके पास जीरो ही आ जाएगा। नहीं, अगला सवाल इधर भी देखोगे वही आएगा, आप इजीली कर भी सकते हो। टू गुना टेन थर्टी डिग्री यहाँ पर रखना है और यहाँ पर क्या वन माइनस है, फिर टेन जो भी मान आएगा इसको स्क्वायर कर देना है, जो भी आएगा इधर देख लेना आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर बोल रहा है क्या, यहाँ पर बोल रहा है कि साइन अठारह डिग्री बटे में है कॉस बहत्तर डिग्री, कॉस बहत्तर डिग्री ये चीज दिया हुआ है, तो इसको किस प्रकार से फाइंड करोगे चलिए हम देखते हैं और आपको बताते हैं कि चलिए इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं, ठीक है ना। इस जगह को हम थोड़ा सा मिटा देते हैं दोस्तों, ताकि समझाने में सबसे बढ़िया लगेगा, ताकि समझाने में कोई कसर ना छड़े, ठीक है ना। मैं इसको थोड़ा सा मिटा देता हूँ, ठीक है। मैं प्रश्न को रख दूंगा, यहाँ पर थोड़ा सा मिटाऊंगा, ज़्यादा मिटाने वाला नहीं हूँ, ठीक है, ताकि प्रश्न यहाँ से सॉल्व हो जाए और कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो चलिए ये मैंने सॉल्व कर दिए, छोटा सा प्रॉब्लम थी। चलिए अब इसको फेस करते हुए हम सवाल को यहाँ इधर बनाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। एक मिनट जी, क्या हो रहा है, चलिए इधर हम सवाल को एक करके समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या बोल रहा था कि यहाँ पर था साइन अठारह डिग्री कॉस बहत्तर डिग्री, नहीं अब इसको सॉल्व करने का तरीका, मैंने आपको पढ़ाया था, याद करो। देखिए आप इधर नीचे भी बदल सकते हो और ऊपर भी बदल सकते हो, ठीक है। तो इसमें मैंने नीचे भी बदल, मैं ऊपर ही बदल देता हूँ। देखिए साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, sine 90 minus theta cos theta होता है। मैंने याद कराया था बार बार, अभी भी हम बता रहे हैं कि याद कर लो बाबू अगर कुछ करना है ज़िंदगी में, ठीक है। तो 90 माइनस थीटा तो कितना घटा दोगे कि आपके पास 18 डिग्री आ जाएगा। 90 है, 90 से कितना यहाँ पर घटा दोगे, ठीक है, कि आपके पास अठारह डिग्री आ जाए, सॉरी अठारह डिग्री आ जाए। कितना घटाओगे बताओ, खुद से कमेंट करो। नहीं, सिंपली आप कितना घटा दोगे, या इधर आप लोग के कितना घटा दोगे तो बहत्तर डिग्री, ठीक है। सॉरी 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 माफ़ कीजिए, फिर से हम गलत बता रहे हैं इधर। हाँ चलिए आप सही है, है ना। आप नीचे आपके पास कॉस बहत्तर डिग्री है ही, है ना। इधर आपका कॉस हो जाएगा, ठीक है। इधर आपका sine ninety minus theta, ninety minus theta आपके पास बहत्तर है, तो यहाँ इधर हो गया कॉस बहत्तर डिग्री और नीचे आपके पास ऑलरेडी कॉस बहत्तर डिग्री है। क्या करोगे, क्या करोगे, दोनों का बलिदान नहीं, ये वाला ये वाला कटिंग तो बचेगा क्या एकिंग, तो आपके पास एक देखो ऑप्शन नंबर ए पे बी पे था तो बी आपका सटीक हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से आपको सॉल्व करना था। चलिए हम इसको भी थोड़ा सा मिटा देते हैं और हम मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ, ताकि अगला प्रश्न भी हमारा कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना। चलिए हम सवाल देखते हैं आगे, और जो भी चीज़ें आप लोगों की ज़रूरत होगा कमेंट कर देना दोस्तों, ताकि मैं आप मैं क्या इसे कलाई कर दूँ, मैंने कलाई किया तो कलाई कर देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक मिनट भाई, क्या कर रहा हूँ मैं, ये गलत काम कर रहा हूँ, नहीं चलिए, है ना। ऐसे करने से हमारा ये वक्त ही बर्बाद होगा, ठीक है। इसको भी आप इजीली कर लोगे, ठीक है, कर पाओगे कि नहीं। इधर देखो क्या करना है कि sine ninety minus theta, ninety minus forty three degree है ना, और नीचे आपका कॉस फोर्टी, फोर्टी थ्री डिग्री है, इधर हो जाएगा कॉस फोर्टी थ्री, नीचे हो जाएगा कॉस फोर्टी थ्री, कट जाएगा, एक बचेगा, ठीक है। अगला सवाल जस्ट इस उसी टाइप का इससे भी बन जाएगा, ये भी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ये भी बन जाएगा, ये भी बन जाएगा, एक ही आंसर आएगा सभी का। चलिए एक घटाव का प्रश्न दिया हुआ है, इसे अंतिम में बना लेते हैं तो हम वीडियो का एंड कर देंगे, है ना। मेरा जो है एनर्जी जो है लो हो रहा है धीरे धीरे, नहीं। चलिए इधर क्या है कि कॉस 48 डिग्री माइनस में है क्या साइन 42 डिग्री, ठीक है, ये चीज़ दिया हुआ है। तो देखो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, मैं इधर बदल सकता हूँ या फिर इधर भी बदल सकता हूँ, कॉस नाइन्टी माइनस सीधा करूँगा तो वो भी आ जाएगा। तो चलिए इसको हम एज it is रखते हैं, ठीक है। चलिए एक मिनट जी, क्या हो गया है ना। चलिए कॉस, भाई क्या हो रहा है पता नहीं, इधर कुछ है क्या, एक मिनट रुको।
चलिए इधर है कॉस 48 डिग्री, फिर माइनस में हो गया क्या, इधर क्या करेंगे हम साइन 90 माइनस में थीटा कर देंगे, 48 घटा देंगे। देखिए 90 है, 90, एक मिनट, 90 से हम 48 घटा रहे हैं, ठीक है। तो ये 10 हो गया, 10 से 8 जाएगा तो 2 आएगा, ठीक है। फिर हाथ में रहा एक, ये 5 हो जाएगा, तो 5 से इधर 4 बज जाएगा, ठीक है, वहीं से आ रहा है ना, तो साइन 90 माइनस थीटा कर दिया मैंने, ठीक है। आप देखिए इधर आप लोगों का क्या होगा, मैं कलर को थोड़ा सा चेंज कर लूँगा, थोड़ा सा मैं चेंज कर लेता हूँ। इधर देखिए आपके पास क्या है कि कॉस 48 डिग्री है, फिर माइनस देखिए यहाँ पर साइन है और इधर थीटा के रूप में ये है, सॉरी साइन नहीं, साइन का ही होगा, sine 90 minus theta cos theta होता है, तो मैंने कॉस लिखा, थीटा क्या है 48, ठीक है। तो देखिए आप देखिए क्या हो गया, ये चीज़ ये चीज़ मेल हो गया, एक ही हो गया, मतलब एक से एक या कितना रहेगा, जीरो ही ना रहेगा, तो ये चीज़ जितना है ये चीज़ उतना है, तो घट जाएगा, कितना रहेगा आपके पास, कितना बचेगा, जीरो ना, तो जीरो हो गया। इस प्रकार से सॉल्व करना था। चलिए ये पेपर आपको ट्रिगोनोमेट्री जो है आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से और मैंने इजी कंसेप्ट के साथ आपको समझाने की पूरा पूरी हमारी जो कोशिश थी मैंने किया, ठीक है। अब बारी है आप लोगों की पढ़ाई की, आप अच्छे तरीके से कीजिए, कोई भी दिक्कत लगेगा कमेंट कर देना, मुझे जो है आप लोगों की सहायता के लिए मैं ज़रूर करूँगा जो भी हेल्प होगी, ठीक है। तो दोस्तों क्या हम वीडियो कहीं एंड कर दें, तो और कुछ कंसेप्ट की ज़रूरत होगी तो हम आगे की वीडियो के माध्यम से समझेंगे। और इसका कंप्लीट पीडीएफ ध्यान से सुन लीजिए, हम ये अंत में बताना भूल जाते हैं कभी कभार, तो इसका कंप्लीट पीडीएफ आप लोगों को कहाँ पर मिल जाएगा, पीडीएफ के तौर पर आप लोगों को हमारे टेलीग्राम जो चैनल है, ठीक है, टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा दोस्तों इसका पीडीएफ, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं और अपना तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और आगे की वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, है ना। और थोड़ी सी भी लाभ हुई तो चैनल को subscribe जरूर करना और एक कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद।